लतामंगेशकर की चले जाने से पुरा देश कम हीं हो चुका है पुरा देश लतामंगेशकर को याक कर रहा है संगीत प्रीमियों के। लीए यह साबसे बड़ा नक्षान है जिसकी भरवाई कोई नहीं कर सकता लटा मंगेशकर जी के जाने के बाद एक एक बात उनकी याद आ रही है क्रिकेट को लेकर उनका प्रीम अद्बुत था लटा मंगेशकर साड़ियों का काफी ज़दा शोक रखती थी क्राइम शोस देखनावने काफी पसंद था इसके हलावा एक ऐसी चीज भी थी जो लटा मंगेशकर जी को काफी पसंद थी और वो थी चॉकलेट्स जी हाँ जैसे कि आप जानते हैं कि इन दिनों वैलेंटाइन दी की दिन चल रहे हैं और ऐसे में कल चॉकलेट डे था और लदा मंगिशकर जी को चॉकलेट से काफी साधा लगाफ था वो इससे अपनी कमजोरी भी मानती थी वैसे सोचने वाली बात तो ये है कि जिनकी आवास में ही इतनी मिठास हो भला उन्हें चॉकलेट की क्या जरूरत मगर लदा जी का दिल चॉकलेट पर आकर फिरसल जाता है यहां तक कि उन्हें किसी चीज के लिए मनाना हो तो चॉकलेट से काम चुल जाता है एक दफ़ा वहीदा रह्मान ने लदा जी को चॉकलेट प्रीम पर बात की थी वहिदा रह्मान ने इंटेव्यू में बिताया था कि मुझे सन 1971 बार के बाद पांगलादेश के लिए एक शोव बनाना था मैंने लतामगेशकाजी के जी से इस बारे में बात की मगर उन्होंने कह दिया मैं उन्हें नहीं मानती दस दिनों तक मुझे उन्हें बनाना पड़ा फिर मैंने उनकी कमजोरी का फायदा उठाया और मन बना लिया कि मेरे पास और कोई दूसरा अप्शन नहीं था लतामगेशकाजी को चॉकलर्स काफी परसंद थी और मैं उनके लिए धेर सारी चॉकलर्स बेजने लगी फिर एक दिन वो शो का हिस्ता बनने के लिए दयार हो गई उन्होंने मुझे कहा कि वहीदा तुमने मेरी कमजोरी का फायदा उठाया है तुम बहुत स्मार्ट हो यह पुड़ी कपर जाहां पर लतामगेशकर्जी को चॉकलेट्स काफी ज़्यादा पसंद थी और इसकी बारे में ख झाल